गोविंद हरे गोपाल हरे, गोविंद हरे गोपाल हरे, जय जय प्रभु दीन दयाल हरे। पीसी पांडे साहब पूछ रहे हैं कि WAP 4 का MR का जो लोकेशन होता किस तरह होता है। तो आज के इस वीडियो में हम WAP 4 loco का MR का लोकेशन देखेंगे, क्योंकि वो अन्य loco से थोड़ा अलग है। आइए देखते हैं।
तो जैसा कि हमारे साथी ने पूछा है कि MR4, ये WAP 4 loco में MR4 या MR की लोकेशन जो है वो किस तरह होती है, ये बताने की कृपा करें। तो मैंने ये स्केच बनाया है WAP 4 locomotive का। WAP 4 locomotive में बोगी के पार्ट्स भी एकदम अलग हैं, बोगी भी एकदम अलग है और MR का जो लोकेशन है वो भी अन्य कन्वेंशनल loco से अलग है। तो आइए हम देखते हैं इस स्केच के अनुसार। ये जैसे स्केच बनाया मैंने, ये कैब 1 है और ये कैब 2 है। अब यहाँ पे कॉरिडोर 2 है और कॉरिडोर 1 है। जैसा कि कैब 1 में लोको पायलट बैठते हैं, असिस्टेंट लोको पायलट बैठते हैं, तो लोको पायलट के जो पीछे कॉरिडोर होती है वो कॉरिडोर 1 है और असिस्टेंट लोको पायलट के साथ जो पीछे कॉरिडोर 2 होती है। इसी प्रकार कैब 2 का भी मैंने assistant loco pilot, loco pilot ऐसा ड्राइंग बना दिया है ताकि थोड़ा आपको अच्छी तरह समझ में आ जाए। तो यहाँ पे व्हील नंबर देख लेते हैं। व्हील नंबर कन्वेंशनल loco की तरह ये कोई डिफरेंस नहीं है। ये देखो, लोको पायलट कॉरिडोर 1 के बाहर 1, 3 और 5, 7, 9, 11। इसी प्रकार कॉरिडोर 2 के बाहर 2, 4, 6, 8, 10, 12, इस प्रकार व्हील रहते हैं। सेम है कन्वेंशनल loco की तरह, लेकिन चेंज क्या है MR में। अब ये कॉरिडोर 2 के बाहर MR 1 और MR 2 होते हैं, जबकि अन्य कन्वेंशनल loco में ये जो MR 1 और 2 है वो कॉरिडोर नंबर 1 के बाहर होते हैं। ये डिफरेंस है, एकदम ध्यान रखना आप लोग। ये डिफरेंस ध्यान रखने की जरूरत क्यों है? क्योंकि जब आप MR का COC ढूंढने जाएंगे, जैसे कन्वेंशनल loco में MR4 का COC होता है, यहाँ लिख देता हूँ MR4 COC, तो यहाँ पे जो होता है MR5 का COC होता है, यहाँ MR 5 होते हैं। ये कैसे होते हैं? कॉरिडोर 2 के बाहर MR 1, MR 2, और यहाँ कैब 2 के नीचे, मैंने कैब 2 के पीछे लिख दिया इधर, लेकिन ये कैब 2 के नीचे अंडर फ्रेम में है, ये ध्यान रखना। जो MR3 जो है वो कैब 2 के नीचे अंडर फ्रेम में है, और ये अंडर फ्रेम, अभी हम नीचे घूम रहे हैं तो नीचे यहां से घुसेंगे, अंडर फ्रेम में देख लेंगे MR3 है, और यहाँ पे MR4 आएगा कॉरिडोर 1 के बाहर, और यहाँ पे MR5 आएगा। तो MR5 का COC रहेगा जो अन्य loco में MR4 का COC रहता है।
तो जहां जहां एमआर का प्रेशर जाता है वहां फिर एम आर फाइव का प्रेशर जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार का ये, अ, जो लोकेशन है वो हमको देखना पड़ता है। कैब टू के एम आर थ्री रहता है नीचे, तो वहां भी हमको ड्रेन करने, जहां समय मिले तो इसको भी ड्रेन करना चाहिए। वैसे ज़्यादा जो मॉइस्चर होगा वो एम आर वन और टू में रहता है और ऑटो ड्रेन वाल्व भी इनके ऊपर ही फिटेड रहता है। तो और भी इस तरह पहचान सकते हैं कि भाई जहां ऑटो ड्रेन वाल्व जिस एम आर के साथ में लगा होता है वो M R one and two होते हैं, तो उससे भी हम पहचान सकते हैं, क्योंकि ज़्यादा मॉइस्चर जहां होगा वहीं ऑटो ड्रेन वाल्व लगाया जाएगा। तो इस प्रकार जो एम आर की और व्हील की लोकेशन मैंने आपको बता दी। डब्ल्यू ए पी फोर में और बोगी में एक अलग से और एक बात होती है कि प्रत्येक व्हील के ऊपर एक ब्रेक सिलेंडर होता है। तो इसमें टोटल बारह व्हील है, तो बारह ब्रेक, ब्रेक सिलेंडर रहते हैं, इसलिए इसका ब्रेक पावर भी एकदम बढ़िया हाई रहता है, थोड़ा अच्छा रहता है अन्य लोगों की तुलना में। वैसे अन्य में भी अच्छा ही रहता है, लेकिन अन्य से इसमें थोड़ा अलग रहता है। इसमें, अ, अब आप बोलेंगे बारह क्यों रहते हैं, तो ये एक डिजाइन बनाई है ऐसी, हर एक लोको की बोगी की अलग-अलग डिजाइन बनाते हैं आर डी एस ओ जो पास करते हैं उस हिसाब से इसमें ऐसा होता है। हमें तो क्या है कि जो उसमें है वो हमको सीखना है कि भाई एम आर कैसे इसमें गिनते हैं, तो एम आर की गिनती मैंने बता दी आपको। इसमें बोगी भी थोड़ी अलग रहती है, बोगी के पार्ट्स अलग रहते हैं, वो किसी अन्य वीडियो में बताने की कोशिश करूंगा। उसमें बॉलस्टर वाली बोगी होती है, उसमें कैसे क्या अरेंजमेंट होता है, कैसे चेक करना होता है, वो अन्य वीडियो में हम बताने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ मुझे आशा है अब आपको अच्छी तरह समझ में आ गया। इस loco में डब्ल्यू एफ फोर में एक बात का और ध्यान रखें खास, जब भी आप कॉरिडोर में प्रवेश करते हैं, चाहे इधर से करो, इधर से करो, इधर से करो, इधर से, कहीं से भी जब आप कॉरिडोर में प्रवेश करते हैं तो प्रवेश करते समय अपने सिर का ध्यान रखना है, यानी कि माथे का ध्यान रखना है। अगर माथे का ध्यान नहीं रखा तो माथा फूट जाएगा, क्योंकि यहाँ कॉरिडोर जो है ना, या ये भाग थोड़ा ऊंचा है और ये भाग थोड़ा नीचा है, तो जैसे यहीं जाते हैं तो दम से पांव पड़ता है और ऊपर सिर के ऊपर ये भाग नीचा होने के कारण छत भी नीची है, तो हम इस भाग के ध्यान में रखते हुए जैसे घुसने की कोशिश अपना माथा यहाँ पे छत के ऊपर टकराता है, जिससे हमारे माथे में लगने के चांसेस रहते हैं। तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। आदत में पड़ जाएगा फिर कोई चिंता नहीं, लेकिन जब आदत में नहीं होता है तो कई लोगों के ऐसे चोट लगी है, तो ध्यान रखें, इसका ध्यान रखें। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ज्ञान के साथ। नमस्कार।